नमस्कार, रउआ देखत तानी BHOJPURI NEWS TIME और हम shambhu Sharan. आज हम ग्राउंड रिपोर्टिंग करे निकलल बानी, चूंकि 2022 बहुत करीब बा और सब पार्टी चुनावी समर में कूद गइल बाड़ी, चाहे वो समाजवादी पार्टी होखे, चाहे वो भारतीय जनता पार्टी होखे, बसपा होखे या निषाद पार्टी होखे। तो तमाम मुद्दा आ, क्षेत्रीय लोग के रहेला, तमाम जनता आपन आपन ओपिनियन देले, केहू समाजवादी पार्टी के समर्थक होला, केहू कोनो और पार्टी के समर्थक होगा। लेकिन गोरखपुर जनपद में जहां से उत्तर प्रदेश के आ, मुख्यमंत्री आदित्यनाथ चुन के आज उत्तर प्रदेश के सीएम बाड़न, वो गोरखपुर में और खास तौर से चौरी चौरा और ग्रामीण विधानसभा के संयुक्त परिक्षेत्र में हम बानी और जानल चाहतानी यहाँ के लोग से कि का 2022 में चुनौती अ, महंगाई रही, का 2022 में कोनो और बात के लेके चुनाव होई, आकि कुछ और होई, सरकार केकर बनी। का नाम बा आपका?
हमारा जयप्रकाश निषाद है नाम है।
जी, आप उत्तर प्रदेश में 2022 में चुनाव होके जाता, रणभेरी बज गई तो सब पार्टी कमर कस लेलस, आप निषाद बानी और आपके हिसाब से का उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री योगी आदि- आदित्यनाथ फिर से रिपीट कर पाई हैं?
जी। उम्मीद तो बा रिपीट हो जाई, अ, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ही बनने वाले हैं।
जी। जी।
कारण ये है कि ब- ब- उसमें जो है समाजवादी पार्टी कड़ी टक्कर दे रही है जगह जगह और बसपा चूंकि मिट चुकी है।
जी। अच्छा, आ कांग्रेस के का हाल रही?
तो कांग्रेस और बसपा मिट चुकी है।
जी।
उससे अच्छा तो इस समय निषाद पार्टी का बोलबाला है।
जी, निषाद पार्टी के बोलबाला कैसे बा? मतलब
चूंकि भाजपा से समझौता होके जो है इकट्ठा होके उ चुनाव लड़त रहना।
हाँ, हाँ, हाँ। तो आपके ई नहीं लगा था कि निषाद पार्टी आपके अपने निषाद लोग के भला करे खातिर एक संगठन बनल और वो जाके बीजेपी में शामिल हो गई ना संजय निषाद, तो आपके हिसाब से ठीक बा, संजय निषाद अच्छा करता है?
देखिए, मुख्य मांग जौन रहल है उ लगभग लगभग पूरा हो गई बा।
हाँ, हाँ,
सत्रह के खाली बोले के बा।
अच्छा, हाँ, अच्छा,
जो आरक्षण का मुद्दा लेके संजय निषाद चलल रहल हैं, समाज में ऐसा कोनो नेता नहीं पैदा भइल निषादन में जो भले ही दुष्प्रचार लोग कर, कर रहे हैं इस समय, लेकिन संजय निषाद इतना जौन बा मेहनत केहू नहीं कैले।
हाँ, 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 हाँ,
ओकर फल है कि सत्रह तारीख के जो रमाबाई अंबेडकर पार्क में जो रैली होके जाती है ओमे उ बुला जाई, आरक्षण हम लोग को लगभग मिल।
हाँ, हाँ। अच्छा, ये बताएं, आ, र, मतलब संजय निषाद, बीजेपी कहेले कि परिवारवाद, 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 समाजवादी पार्टी के भी आरोप लगल परिवारवाद का ही, तो संजय निषाद पर का परिवारवाद का आरोप नहीं लगेला कि अ, संजय निषाद अपने लड़का के सांसद बनौलन, अपने राज्यसभा सांसद हो गईलन, तो केहू और निषाद पार्टी में निषाद केहू और चेहरा काहे नहीं राज्यसभा सांसद निषाद पार्टी से बन गए?
बिल्कुल। अच्छा, देखिए, लगभग लगभग एक डॉक्टर के लड़का डॉक्टर होला, तो एक जो है राजनीतिक व्यक्ति के लड़का राजनीति हुई।
हाँ, हाँ, जी, हाँ, हाँ, काहे आप राजनीति में नहीं जा सकले, आप, आप राज्यसभा सांसद नहीं बन सके?
छोटा राजनीति करबे करीला गांव गड़ा के, जिला पंचायत का चुनाव लड़ल नहीं है, प्रधानी लड़ चुकल बानी।
हाँ, अच्छा, सुनगा। जी, जी, तो आपके हिसाब से उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ सरकार रिपीट करिए।
हाँ हाँ, टक्कर, हाँ, समाजवादी प- पार्टी समाज।
हम और लोगों से जान लें, यहाँ तमाम लोग बाड़न। भैया आपका क्या नाम बा? आपका क्या नाम बा? देखिए चाचा यहाँ खड़ा बाड़न। 2022 के चुनाव बहुत नजदीक बा, और लोग बताओ तना कि उत्तर प्रदेश में बहुत बढ़िया काम भइल और उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ के सरकार फिर से बनी। का लगता बन जाई सरकार?
हाँ हाँ भाई।
अच्छा, कौने मामले में? महंगाई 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 मुद्दा नहीं बनी?
<laughs> महंगाई तो बढ़ले बाटे।
अच्छा।
का महंगाई बा सब परेशानी बा का नाहीं बाटे बाकी बढ़िया हुआ बढ़िया।
हाँ। आखिर काहे काहे बनी है वो है?
अब बढ़िया का काहे।
ई ई चाचा जौन कहता ना सही कहता ना?
हाँ।
हमन के का सब सहिए बा।
काहे तू रोज नौजवान नौजवान लोग के कोनो समस्या कोनो दिक्कत नहीं न रहल ऐसन कोनो बात?
कवन दिक्कत बा? दिक्कत यह बा कि एकदम परेशानिया रहता हमेशा।
का परेशानी का परेशानी रहता? जैसे का परेशानी रहता?
मजदूरी बढ़ता नहीं बा हमन के अब हई सब सामान बढ़ ही जाता।
हाँ। हाँ, तो सामान बढ़ता तो का भइल सामान बढ़ता? राशन तो मिलता आप लोगन के फ्री में राशन।
कवन फ्री में राशन कौन मिलता? नाम कटी गइल बा सब। एक दूगो राशन मिलता उसे का होई पाँच किलो राशन मिलता था।
हाँ। तो आपका नाम नहीं बा, राशन नहीं मिलता आपके तो शिकायत आप प्रधान के ना कैली?
नहीं। प्रधान के शिकायत के बेर कहे भनी के बेर दे भनी नहीं भइल।
चाची चाची सही कहता ना, ये सही कहता ना।
हाँ।
बताई आपके का लगता बाबा फिर मुख्यमंत्री बनी है यहाँ से?
अरे दस जने बाबा चाहिए तब होइहे कि बाबा अकेला का हो जइहे मिस्त्री।
हाँ, हाँ। आपके राशन मिलला?
ए हम एको दाना नहीं पाइला।
तो कहीं शिकायत नहीं के लिए पेंशन उंशन राशन उंशन कुछ नहीं?
पेंशन पाइला राशन नहीं पाइला।
अच्छा, राशन नहीं पाएगी।
हाँ।
तो कहीं सरकार तो फ्री में अनाज देती है, राशन देती है, आखिर राशन का?
हम तो एको मुट्ठी नहीं पाइला।
हाँ।
हाँ।
यहाँ के प्रधान से आप नहीं कबो कहली?
प्रधान के कही नहीं तो कहे ना क्या हो बनी हो बनी ये बनी ये कह के निकल जाला तब का।
सब मैं काट देता हूँ। देखिए आपका क्या नाम भैया, आपका क्या नाम बा?
धर्मेंद्र।
धर्मेंद्र, केकर सरकार बनी 2022 में?
अभी इतना बता कि का सरकार बनी।
हाँ।
इतना महंगाई है के सरकार बनाई मोदी योगी के।
अच्छा, नहीं बनाई।
का बनाई?
महंगाई कहाँ बा? राशन तो फ्री में मिला था।
राशन फ्री में के महीना चलता राशन महीना बुझाते पाँच किलो के जने खाई है।
हाँ, हर महीने में मिला था।
हर महीना मिलता कहिया हर महीना नहीं पौले बाटी हम।
अच्छा, आपकी नहीं पौले वाला?
नहीं पौले हैं।
तो घर घर जोन बा 25 किलो 30 किलो रहा।
पच्चीस किलो के, के तीस किलो दे बाटे वो हम दो किलो कटौती हो जाती है।
हाँ।
हाँ हाँ चार किलो कटौती होती है बताएं पाँच किलो राशन देता है।
तो, तो 4 किलो कटौती काहे शिकायत नहीं केला के?
कहाँ से होती है शिकायती? तो हम कहाँ शिकायत कर जा कोटा बनता नहीं बाटे जा शिकायत करा यही तरह कहत हम।
हाँ, शिकायत नहीं होता। हाँ। तो मोदी योगी का तो मोदी योगी कौन दोष बा बाबू?
जा राशन नहीं देबा तो यही तरह कहत हम। मोगी वाली दोष बटला बा हमें।
हाँ।
मोगी वोगी जब टाइट रहे तब कोटा टाइट रही है।
हाँ।
हाँ
यानी सरकार योगी जी का अब की नहीं बनी तो केकर बनी है?
अब मान में केकर बनी जेकर सत्ता हुई खींच के ले जाई।
हाँ। तो तू के के पसंद बा? आखिर आखिर योगी के तू पसंद नहीं करत आड़ा। यहाँ के यहाँ के हाँ।
हमें सीधा इतना महंगाई चलत है वैसा कि गरीबन का हाथ खराब बाट खा, खा, खरीदत खात है।
हाँ, खरीद खरीद खरीद।
हाँ पानी छोड़ा के सब खरीदही बा एकदम।
हम्म।
तो इतना योगी मोदी पर रिसियाइल बड़ा काहे तो?
अब रिसिया का कइल जाई? गरीबन के लिए कुछ कैला होगी मोदी लोग।
आपका नाम का है भैया? यहाँ के तमाम लोग से हम जानत हैं। यहाँ के देखी कि योगी मोदी के कहता कि महंगाई पे अंकुश नहीं बा, लगाम नहीं बा। 2022 बहुत करीब अ, अ, एक दो महीने के बाद आचार संहिता लगी और चुनाव के बिगुल बज गइल बा। तो आपके हिसाब से केकर सरकार बनी?
आ सरकार अब की पारी मोदी के त मुश्किले बा बनल आ योगी के मुश्किले बा बनल।
हाँ, काहे?
अब बहुत महंगाई हो गइल बा।
हाँ।
महंगाई इतना हो गइल बा कि गरीब एकदम जनता मर जाती है खइले बिना।
हम्म,
आ सबसे बड़ी दिक्कत यह कि जो मिडिल क्लास के लइके बाड़े सब पढ़ लिख के एकदम सब बेरोजगार हो गइल बाटे।
हम्म, हम्म,
इतना बेरोजगारी हो गइल बा कि डकैती पे चोरी कइले पे एकदम एकदम समझ लें कि ओमन कौनो शिकायत नाहीं बा। अगर चोर बन
हम्म।
और ऊपर चोरी डकैती करी है तो इनकाउंटर करई है।
जा, डकैती बन जा, अब इनकाउंटर करा दिया लोग। त एकरे त ऐसे बढ़िया बा।
आ नौकरी दी है नहीं। नहीं बोलो।
इनकाउंटर तो गुंडा लोग का होता, जे
अरे तो चोरियन
अच्छा अच्छा ये
बदमाश लोग उनका।
हुई है जब पढ़
हाँ
बताई जे चोरी करी
लिख के।
हाँ हाँ, तो उनका इनकाउंटर होई तो कोनो बात नहीं बा, आप तो खुश रहबे।
उ गुंडइयन होई, इनकाउंटर होई। त अब यही से भाई सरकार हमके प-
हाँ, तो सरकार तो नहीं, सरकार तो अच्छा करती है ना, जे चोरी करता, जे गुंडई करता, जे बदमाशी करता, जे अपराध करता, सरकार उनका इनकाउंटर करा देती है।
हाँ, तो कैसे ठीक बा?
तो आप लोगन के ठीक है बा। हाँ।
हमनक लेके मार जाई है ना, जे हमनक लेके जब चोरी डकैती करे लगी है जब।
अच्छा अच्छा अच्छा, बहुत बड़ा तर्क देखिए, बहुत बड़ा तर्क आप देते हैं, बहुत बड़ा तर्क। जैसे पेट नहीं भरी तो गुंडा बन जाता, आ चोरी हो करता, यानी ठीक,
चोर चोरी चोरी घटियाई सब करी। जब मो- मोदी योगी नहीं ठीक रही हैं तो सब कुछ भी करी हैं और ओकर सजा सहे मोदी योगी।
यानी रोजगार नहीं मिले तो वो ब- हाँ कुछ भी करे। जी।
जनता गलती करी तो मोदी योगी सजा सहे।
हाँ।
जनता बनौले बा उनके बड़ा विधायक है तो का जनता के सजा सही?
हम्म, हम्म।
हम्म?
यानी कि अ, सबका गुस्सा बा अ, मोदी योगी पर। भाई ना आपके यहाँ के कहना कि मोदी योगी के सरकार बनी बन जाए।
कैसे कैसे माय दादा पढ़ात हूँ, चौका बर्तन महतारी करती है, बाप बाटे तो कौन कौन धंधा करता टे। अब ए लोगन के बुझाई ना बा कैसे कैसे गरीब लोग अपन लइकन के पढ़ा लिखा के त दू अक्षर सिखौले बाटे तो हमहू को कुछ करे के चाही।
अब हन तो योगी जी सबके अ, अ, खाता में ग्यारह सौ रुपया भेजलन हाँ उ लइकन के जूता मोजा ड्रेस खरीदे खातिर, तो का आपके मिलल कि नहीं मिलल?
नहीं, हमन के ना मिलल। तनी सा लेट हो जाता तो स्कूल में नामवा नहीं लिखाई तो कैसे
अब सरकारी स्कूल में बेसिक स्कूल में नाम नहीं लिखा था।
ना ये समय लिखात ना बा, ये समय लइके घूमिया ऐसे आराम से। कौन मोदी?
देखिए कितना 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 समस्या लोग के बा, ई सब लइकन के। आपका का नाम बा?
गुलाब निषाद।
जी।
हाँ, रामपुर पड़ाव मकान है।
हाँ,
और ये सबसे झूठा, सबसे झूठा ये सरकार है।
हाँ, हम्म।
ये सब कमीना है। ये सब घर से हम नहा करके यहाँ से गोरखपुर के लिए निकलते हैं तो दांत किचन लगता है, शर्ट गंदा हो जाता है, बाल रूखा हो जाता है। अभी आज तकले लोग गर्दा मुक्त नहीं कर पाए कि गोरखपुर के गर्दा मुक्त हो। ऐसे गोरखपुर के मुख गोरखपुर के मुख्यमंत्री होते हुए, हाँ
काम चूंकि गोरखपुर में विकास, गोरखपुर में विकास सुनी, गोरखपुर में विकास जब लगातार होता, लगातार
जी, कुछ नहीं विकास है, कुछ नहीं विकास। अभी अखिलेश के काम ये लोग नहीं पूरा कर पाए। इतना कमीना ये सरकार है कि ये बहुत कमीना ये सरकार है।
आपके गोरखपुर में अखिलेश जौन कैला तो पाँच साल पहले कैला अब तो योगी जी योगी जी काम करता ना इतना।
हाँ। हाँ अभी उनका काम हाँ अभी तो गर्दा वो अभी तो गर्दा नहीं अभी खत्म कर पाए। वो काम क्या विकास क्या करेंगे?
हाँ।
वो जोगी हैं जोगी उनको सरंगी लेकर के क्षेत्र में उनको सरंगी चलाना चाहिए उनको मंत्री लायक नहीं ये हैं।
ये ये आपके एम्स नहीं दिखाई देता।
अरे एम्स होम्स से तो एम्स कांग्रेस के ये है कि कांग्रेस से पास किया था।
फर्टिलाइजर फर्टिलाइजर कांग्रेस के जमाने में बंद रहा चालू हो गए।
बंद रहा और किसी मजबूरी से बंद था। मान लीजिए धन आया फिर बन गया। महंगाई आया और महंगाई में पैसा एक खजाना बिटोरे और एम्स को और कारखाना को चालू किए।
यानी आपके काम नहीं दिखाई देता बीजेपी।
नहीं काम तो कुछ नहीं है।
का दिखाई देता?
सपा सरकार के काम कांग्रेस के काम अब ये लोग पूरा करते करते ये लोग मर जाएंगे तब ये लोग पूरा नहीं कर पाएंगे। तेल और डीजल सौ रुपया लीटर बिक रहा है। गरीब इंजन पचास रुपया खेती में उसको पानी चलाना था और पचास रुपया को डीजल ले आकर के वो खेत सींच लेता था। आज सौ रुपया गरीब के पास नहीं हो पा रहा है कि वो खेती करे पानी चलावे। सौ रुपया लीटर डीजल कर दिए सौ रुपया पेट्रोल कर दिए एक हजार रुपया एक कमीना ये सब गैस कर दिए।
गैस
अच्छा ये बताइए गैस गैस तो फ्री के बांट दिए और ले, लेकिन आज सोचिए सात साल में एक घर से एक हजार के रेशियो से कितना ये पैसा है वसूल लिए। जनता को तो भरमा दिए। पाँच किलो गल्ला दे रहे हैं पाँच किलो गल्ला दे रहे हैं पांच परिवार है उसमें एक ही आदमी के नाम है। कोटदार से पूछा जा तो भोसड़ी वाला बोलता है कि एक ही आदमी के नाम है और वो गल्ला पाँच किलो देता है उसमें भी नीचे लोह चुम्बक लगाया रहता है। जिस तरह से पिक्चर में हीरो सब चेक करते हैं तो कोटेदार लोह चुम्बक लगाए रहते हैं उस तरह से हर जगह लोह चुम्बक लगा करके दो किलो एक किलो लोग राशन कम कर दे रहे हैं। तो वो तीन किलो अढ़ाई किलो में कैसे पांच आदमी वो जिएगा?
हम्म। तो आपका ही सब
अच्छा डी अच्छा ये बताइए कड़ू के तेल सौ रुपया लीटर था और ये दो सौ रुपया लीटर बेच रहे हैं।
ये तो बता रहे हैं।
तो महंगाई से पूरे भारत के जनता महंगाई से जूझ रही है और ये छप्पन इंच के सीना वाले ये जोगी गेरुआ बिस्तरा वाले ये सब इसी तरह से देश चलाएंगे और कटोरा पाँच साल अगर रह जाएंगे तो कटोरा लेकर के पूरे जनता भारत के भीख मांगेगी डकैती डालेगी चोरी करेगी अपहरण करेगी क्या करेगी? सत्रह बेर इनका पेपर लीक हो गया। बच्चे माता पिता पढ़ा लिखा करके बच्चों के तैयार किए कि हमारा लड़का कहीं नौकरी पाएगा। ए ससुर के सत्तर बेर इन लोगों का पेपर लीक हो गया। बताइए कैसे सरकार।
तो
अच्छा अखिलेश के जमाना में देखिए कुछ नहीं तो कुछ ना कुछ नौकरी मिल गया कांग्रेस के जमाना में नौकरी मिल गया। ये लोग आज तक ले किस बच्चे को नौकरी दिए?
यानी सबसे बड़ा मुद्दा बेरोजगारी महंगाई और भ्रष्टाचार बनी।
बेरोजगारी है। हाँ भ्रष्टाचार ये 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 क्या भ्रष्टाचार जब आदमी भूखमरी रहेगा तो भ्रष्टाचार होबे करेगा।
जी।
पहले तो ये महंगाई को कंट्रोल करें।
आप आपका का नाम है?
बाबू निषाद।
फागु निषाद। ई बताई जौन भी लोग यहाँ बोला था का ये अक्षरशः सत्य बा?
देखिए देखिए ऐसा है, विभिन्न प्रकार के लोग हैं, विभिन्न तरह की समस्या है, विभिन्न तरह की समस्या है।
हम्म, थोड़ा तेज बोलिए। हाँ हाँ।
ये समस्या है, सही है। जैसे मान लीजिए पाँच किलो एक आदमी को राशन दिया गया, जिसका रेट दो रुपया और चावल का तीन रुपया।
हम्म हम्म हम्म
जैसे मान लीजिए पाँच किलो में दो किलो चावल था और तीन किलो गेहूँ था, तो कुल मिला के पाँच किलो के हिसाब से दस रुपये का राशन इन्होंने छूट किया, फ्री कर दिया, जो पूर्ववर्ती सरकारें देती थी।
हम्म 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 हम्म
अब इन्होंने दस रुपया एक व्यक्ति पे छूट किया। तो जैसे मान लीजिए एक परिवार में पाँच से छः यूनिट है, तीस किलो राशन मिला, तो तीस किलो में साठ रुपया उन्हें छूट मिला।
हम्म, जी।
और गैस में जब है दो सौ रुपया दाब दिया गया।
हम्म
अभी आती है बात, फिर तेल की बात करते हैं।
हम्म
जैसे मान लीजिए खाद्यान्न फ्री मिल गया, लेकिन तेल की क्या स्थिति है, जो सरसों का तेल है या जो भी तेल से सब ये देखिए पकड़ने का।
हम्म आसमान आसमान छू रहा है। हम्म हम्म
रही बात विकास की बात है, विकास लगभग सभी सरकारें आती हैं, इनकी डबल इंजन की सरकार है, सड़क वड़क के काम हो रहा है और क्षेत्रीयता भी हो रही है।
हम्म, जी।
जैसे मान लीजिए प्रदेश में सभी जगह ऐसा काम थोड़ा हो रहा है जैसा गोरखपुर में हो रहा है।
हम्म नहीं हाँ अच्छा अच्छा हाँ।
इसके बाद आइए, जो माइनॉरिटी और एससी और ओबीसी का समाज जो बुद्धिजीवी वर्ग है, वो एक चीज़ से बहुत बहुत चौकन्ना है कि इन्होंने <clears throat> एक आरक्षण लाया दस परसेंट गरीब सवर्णों के लिए।
हम्म हम्म हम्म
जैसे आप देखिएगा, जैसे सौ घर अगर सवर्ण है तो उसमें से दो चार गरीब पाए जाते हैं, तो चार परसेंट अगर गरीब पाए जाते हैं सौ में, तो उन्हीं को दस परसेंट आरक्षण दिया गया।
हम्म हम्म।
जबकि पचासी परसेंट के लोगों में मात्र पाँच परसेंट धनी पाए जाते हैं, अस्सी परसेंट लोगों को केवल उनचास दशमलव पचास का आरक्षण दिया गया।
तो का ये ये सब मुद्दा हाँ हाँ हाँ।
बात बात समझिए, ये आरक्षण की बात की जाए तो बिंदेश्वरी प्रसाद मंडल की जो रिपोर्ट रही या काका कालेलकर की रही, मोरारजी देसाई ब्राह्मण टरकाए, फिर दूसरी कमेटी गठित हुई, फिर जो है आरक्षण की बात आई तो किसी तरह बीपी सिंह लागू किए। तो जब बैकवर्डों का आरक्षण लागू हुआ तो रोड पर बसें फूकी गई, ट्रेन रोका गया, आंदोलन किया गया, तमाम तरह की भद्दी भद्दी सीएम बीपी सिंह और मुलायम सिंह की के माँ बहनों को गाली दी गई और ये आरक्षण पैदा हुआ।
हम्म हम्म हम्म
जब दस परसेंट सब गरीब सवर्ण हुआ तो उसकी जो क्राइटेरिया पैदा की गई वो पाँच एकड़ खेत और आठ लाख नगद बैंक में रहेगा तब भी वो सवर्ण गरीब माना जाएगा।
हम्म
और जब बैकवर्ड और दलित को आरक्षण की बात आई थी तो सवा तीन एकड़ खेत किए थे और पचास हज़ार रुपये का समझ रहे, तब वो आदमी नौकरी पाता था जिसको तीस हज़ार रुपया सालाना आय का पर बनता था तब। अब इनके लिए आठ लाख रुपया बैंक में है, पाँच एकड़ खेत है, तो भी ये गरीब माने जाएंगे।
हम्म
इस आरक्षण के लिए एक भी बस नहीं रोके गए, एक बार ट्रेन नहीं रोकी गई, न कोई आगजनी हुआ, न कोई मोटरसाइकिल फूकी गई, न जिंदा मुर्दाबाद का नारा लगाया गया। और ये व्यवस्था में बैठे, उच्च सदन में बैठे गोगोई जैसे जस्टिस को मिला करके इन्होंने राम मंदिर आस्था पर फैसला कराया, साक्ष्यों पर नहीं, आस्था पर होकर के। और उस व्यक्ति द्वारा जैसे फैसला कराने के बाद ये लोग ऐसे जज को लाए जो चार दिन में ये आरक्षण की व्यवस्था लागू हो गई। जो आरक्षण आई गरीब सवर्णों को दस परसेंट, बताइए गरीब सवर्णों में पाँच मतलब एक आध परसेंट गरीब पाए जाएंगे, उन्हें दस परसेंट आरक्षण दिया और पचासी परसेंट लोगों को मात्र उनचासी।
हम्म। हम्म हम्म।
देखिए कितना ज़्यादा हाईजैक किया गया।
आखिरी बात आखिरी बात एक लाइन में हाँ तो हाँ हाँ नहीं लंबा हो जाएगा हाँ।
नहीं आखिरी बात नहीं है, और बात है तो मुद्दा देखिए मुद्दा लंबा होगा तो क्या
टाइम मेरे पास कम है हाँ
नहीं,
आपको पूछना तो लंबा
हाँ
आप, आप
लंबा देखिए मुद्दों पर आए।
हाँ
जैसे ये तो
यही मीडिया की कमी यही है
हाँ हाँ हाँ
इनकी समस्या है, सुनिए
कि जब
हाँ हाँ हाँ
इनकी समस्या क्या है,
जनता अपनी
हाँ
ये ये गरीब हैं।
बात कहना चाहती है
हाँ जी हाँ
आप बताइए जितने लड़के सुनिए
तो पूरे भाजपा के
हाँ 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 एक हाँ हाँ जी।
जितने लड़के पढ़े लिखे हैं, जितने लड़के पढ़े लिखे हैं जिनका अब एज खत्म होने वाला है, इनसे बहुत आशाएं थी, ये डबल दो बार सरकार में आ गए कि भर्ती हो जाएगी। जब भी जब आप कहते हैं पारदर्शी व्यवस्था से सब पारदर्शी व्यवस्था सब परीक्षा कराएंगे तो फिर बताइए हमें वो दिन याद है यहाँ के बच्चों को गाजीपुर बनारस भेजा गया और बनारस के बच्चों को यहाँ जब पारदर्शी व्यवस्था होगी, वीडियो कैमरा होगा तो नकल तो होना नहीं था, तो फिर गाजीपुर बनारस, बनारस से गाजीपुर यहाँ भेजना।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म हाँ।
अब बताइए ऐसे ऐसे गरीब हम रोते हुए बच्ची बच्चियों को देखे, एक एक हज़ार बच्चे रो रहे थे रोड पर, सवारी नहीं पाए। ऐसी व्यवस्था बनाते हैं, जब पारदर्शी व्यवस्था है नकल नहीं होगी तो क्यों इलाहाबाद भेजते हैं यहाँ से और यहाँ का बच्चा क्यों आता है? ये समझिए सारा इनका जो भी सकल घरेलू आय है उसका सारा पैसा ज़्यादा से ज़्यादा प्रचार पर खर्च करते हैं। जैसे मान लीजिए बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ आंदोलन की बात करिएगा तो अस्सी परसेंट पैसा केवल प्रचार पर खर्च होगा। उन बेटियों के भविष्य के लिए पैसा लगाया गया होता तो समझ में आती है। अब ये प्रचार पर ही खर्च करते हैं। जैसे किसी चीज़ को ये प्रचार करके पब्लिक में जनाना चाहते कि प्रधानमंत्री क्या है, मोदी क्या है या मुख्यमंत्री क्या है, योगी क्या है, ये खूब जनता जाना। इसके पहले लोग उतना इस चीज़ पे नहीं जान पाते थे। इसको प्रचारित करके कहते हैं जैसे मालूम पड़े लोगों में क्या हो रहा है, झोले पर बैग पर फोटो देना, चाहे किसी भी तरह का फोटो देना, देख रहे हैं ना।
हम्म।
इसके बाद भी आइए, अब आइए जैसे मूल बात पर आइए आप। ये जो जब सामान गेहूं का जो रेट था उसके सापेक्ष में जो उस समय महंगाई दर थी वो दूसरी थी। आज गेहूं का जो रेट है, आज की महंगाई दर क्या है, गन्ने का मूल्य या किसान के गेहूं का मूल्य के आधार पर देखा जाए तो एक मार्केट में जाता था वो, सुनिए काटिए नहीं, जब वो बाजार में जाता है तो पहले दस रुपये में झोली भर के लाता था और वो गेहूं बेचता था बारह रुपये का, दो रुपये बचता था।
मैं हाँ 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 हाँ।
आज जो जो है एक सौ बीस रुपये का गेहूँ बेच दिया तो सब्जी कम पड़ जाएगी, डेढ़ सौ रुपये लगेगा।
सौ रुपया गेहूं बेच रहा है।
बात समझिए ये क्या है। और दूसरा नरेगा जैसी महत्वाकांक्षी जो गरीब कल्याण के लिए है, देखिए हाँ देखना सुनिए बात, तो दो सौ रुपये की मजदूरी है।
समय को भी देखना है समय का ध्यान मुझे समय का ध्यान देना है हमें क्योंकि मैं हाँ लंबा हो रहा है हाँ।
आप देखिए दो सौ की मजदूरी है, एक टीचर है जिसकी तनख्वाह अस्सी हज़ार है, बाजार में भिंडी क्या रेट वो खरीदेगा, दो सौ रुपये वाला क्या रेट खरीदेगा, सभी एक ही रेट पे बाजार में आलू खरीदेंगे, प्याज खरीदेंगे, सब खरीदेंगे ना।
मैं ये कह रहा हूं कि क्या उत्तर प्रदेश की सरकार रहेगी कि चली जाएगी?
नहीं, चली जाएगी मेरे समझ से।
हाँ एकदम चली जाएगी, सौ परसेंट हमारा उम्मीद है, भोले बाबा के कृपा है कि ये सरकार चले जा और मो- अ- अगले बार जो अ, मोदी जाएंगे, अब की योगी जा रहे हैं।
चली जाएगी।
और पांच राज्य से बोलिए,
उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश में बहल बयार और परिवर्तन के लहर चल रहल बा।
पांच राज्य से भाजपा सफाई होने जा रही है।
BHOJPURI NEWS TIME पे सब लोग अपन अपन समस्या बतौलन हा और लोग चिल्ला चिल्ला के कहता कि उत्तर प्रदेश में महंगाई चरम पे बा, बेरोजगारी चरम पे बा, भ्रष्टाचार चरम पे बा। एह नाते उत्तर प्रदेश के सरकार के बदलल जरूरी बा और लोग तय करी, समय तय करी कि होई का। देखत रही BHOJPURI NEWS TIME।